आम आदमी पार्टी के वरिष्ठ नेता और दिल्ली के पूर्व उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया को तकरीबन एक साल बाद कोर्ट से अंतरिम जमानत मिली थी। आपको बता दें, मनीष सिसोदिया ने कोर्ट में अर्जी दाखिल कर भतीजी की शादी में शामिल होने के लिए पाँच दिन के लिए अंतरिम जमानत मांगी थी, लेकिन अदालत ने तीन दिन की जमानत दी है और मनीष सिसोदिया को तेरह से पंद्रह फरवरी तक के लिए अंतरिम जमानत दे दी गई है। आपको बता दें, मनीष सिसोदिया की जमानत अवधि गुरुवार को समाप्त हो रही है। ऐसे में उन्हें एक बार फिर से तिहाड़ जेल में आना पड़ेगा और इस तकरीबन एक साल बाद मिली आज़ादी गुरुवार को उनकी समाप्त होने वाली है। मनीष सिसोदिया ने राउज एवेन्यू कोर्ट में अर्जी दाखिल कर भतीजे की शादी में शामिल होने की अंतरिम जमानत देने की मांग की थी, लेकिन कोर्ट ने मनीष सिसोदिया को जांच एजेंसियों की दलीलों को सुनने के बाद आपके वरिष्ठ नेता मनीष सिसोदिया को तीन दिन की जमानत दे दी। अब आपको बता दें, स्पेशल जज एम नागपाल ने मनीष सिसोदिया को दो लाख की निजी मुचलका और इसकी इतनी जमानत राशि जमा करने का आदेश दिया था और मनीष सिसोदिया को पिछले साल 26 फरवरी को हिरासत में लिया गया था, तब से वो जेल में बंद है। हालांकि इस दौरान वो कई ग्राउंड पर जमानत देने की मांग करते नजर आए, जिसे कोर्ट भी हमेशा से ठुकराती हुई भी नजर आई है। आपको बता दें, दिल्ली की निरस्त हो चुकी आबकारी नीति और कथित शराब घोटाले मामले में मनीष सिसोदिया को आरोपी बनाया गया है और इस मामले में cbi और ईडी ने मनीष सिसोदिया के खिलाफ केस दर्ज कर लिया था। आपको बताएं, राउज एवेन्यू कोर्ट ने मनीष सिसोदिया की जमानत याचिका को स्वीकार करते हुए कहा था कि आप नेता को तेरह फरवरी की शाम को जेल से रिहा किया जाएगा और पंद्रह फरवरी की शाम को मनीष सिसोदिया को सरेंडर करना होगा। इसका मतलब ये हुआ कि दिल्ली के पूर्व उप मुख्यमंत्री को गुरुवार शाम को तिहाड़ जेल में सरेंडर करना होगा। इस तरह मनीष सिसोदिया को मिली तीन दिन की आज की आज़ादी समाप्त हो जाएगी। आपको बताएं, cbi और ईडी मनीष सिसोदिया की जमानत याचिका पर पुरजोर उसने विरोध किया था। वहीं मनीष सिसोदिया ने पांच दिनों के लिए अंतरिम जमानत जो मांगी थी, मीडिया की रिपोर्ट के अनुसार अगर बात करें तो मनीष सिसोदिया की ओर से दलील दी गई थी कि वो अपने परिवार में एकमात्र पुरुष हैं और ऐसे में उन्हें तमाम तरह के रीति रिवाज निभाने होंगे। cbi और ईडी ने मनीष सिसोदिया की जमानत अर्जी का पुरजोर विरोध किया। ऐसे में जांच एजेंसी का कहना था कि आरोपी बहुत प्रभावशाली है और सबूतों को नुकसान पहुंचा सकते हैं। साथ ही जांच एजेंसी ने कहा कि शादी में शामिल होने के लिए एक दिन ही काफी है, लेकिन उसके बावजूद कोर्ट ने तीन दिन की अंतरिम जमानत मनीष सिसोदिया को दे दी। अब ऐसे में अब उनका वापस जेल में जाने का समय आ गया है।